Hello and welcome back to my channel Blossoms with Richa. तो आज हम आप लोगों को बताएंगे कि जो हमारे चिली के प्लांट्स हैं उनकी केयर हम विंटर्स में कैसे कर सकते हैं और कैसे साल दर साल हम एक ही प्लांट को कैरी ऑन कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये मेरा मोटे वाले मिर्च का प्लांट है। आ, कितने सारे मिर्चें इसमें निकले हुए हैं और ये उसके पीछे जो प्लांट रखा है ये पर्पल कलर का, ये मेरा ऑर्नामेंटल चिली का प्लांट है। तो चाहे वो ऑर्नामेंटल चिली हो, चाहे वो मोटी वाली मिर्चें हों, चाहे वो देसी वाली मिर्चें हों, केयर लगभग सबकी एक ही जैसी होती है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि ऑर्नामेंटल chillies हैं तो इनकी मैं केयर कैसे करूं, कुछ डिफरेंट है, ऐसा नहीं है। और ये देखिए, ये है देसी वाली मिर्च की वैरायटी जो मेरे पास है। तो तीनों की जो केयर टिप्स हैं वो एक ही है, एक ही तरह से आपको इनकी केयर करनी है, चाहे ये मोटे वाली मिर्चें हों, देसी मिर्चें हों या हों ऑर्नामेंटल मिर्चें। तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे कि इसमें कौन सा सॉइल मिक्स रखना चाहिए और किस तरह की सॉइल हमें यूज़ करनी चाहिए इसके लिए। तो यहाँ पर हमने जो सॉइल मिक्स ली है वो है हमारी फिफ्टी परसेंट यहाँ पर हमने ली है गार्डन सॉइल। रेस्ट फिफ्टी परसेंट में ट्वेंटी परसेंट हमने सैंड ली है और थर्टी परसेंट हमने ली है वर्मी कंपोस्ट। इसमें ये मेरी तीन गमले की करीब मिट्टी है, तो इसमें मैंने आ, करीब फिफ्टी ग्राम्स इसमें ट्राइकोडर्मा भी मिक्स किया है, जिसमें हमारे जो प्लांट है उसमें फंगल इन्फेक्शन ना हो। अगर आपके घर में ट्राइकोडर्मा नहीं है तो आप उसकी जगह हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। पचास ग्राम करीब हल्दी इसमें डाल देंगे आप, मिक्स कर देंगे पूरी मिट्टी में तीन गमलों की, आ, तो आपका काम हो जाएगा। प्लस इसमें हमें एक मुट्ठी करीब सरसों की खली का पाउडर और एक मुट्ठी करीब नीम की खली का पाउडर भी ऐड करना है। इससे क्या होगा कि ये जो हमारी मिट्टी है इसमें ये दोनों चीज़ें फर्टिलाइज़र का काम भी करेंगी, प्लस नीम की खली जो है वो एक आ, कहना चाहिए कि फंगीसाइड का भी काम करती है। तो इसलिए ये दोनों चीज़ भी आप इसमें मिक्स कर लें और फिर आप अपना जो प्लांट है वो लगाएं। ये प्लांट आप दो तरह से लगा सकते हैं, या तो आप बाज़ार से इसके छोटे छोटे पेड़ ले आएँ, वो ला के लगा लें, या फिर आप बीजों के थ्रू भी आप इसको बो सकते हैं। मार्केट में बहुत आसानी से ऑनलाइन भी हर जगह इसके बीजे अवेलेबल हैं, तो वो आप लेकर ख़रीद सकते हैं और बो सकते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर बोया हुआ था और मुझे टाइम नहीं मिल पाया, इसलिए मैं इनको पेड़ों को इन बैग्स में से ट्रांसप्लांट नहीं कर पाई। अब मैं इनको ट्रांसप्लांट करूँगी। तो इस तरह आप लोग भी बो सकते हैं और इस तरह की मिर्ची पा सकते हैं।
सेकंड जो सबसे बड़ी चीज़ जो हमें फेस करनी पड़ती है मिर्चों के संग वो है इसकी कर्ल लीव्स की प्रॉब्लम। प्लस इसमें कुछ सकर्स टाइप के जो इंसेक्ट्स होते हैं वो अटैक करते हैं, जैसे वाइट फ्लाइज हो गए या और भी सकर इंसेक्ट्स आते हैं जो कि इस लीफ का और पत्तियों का सारा और प्लस बर्ड्स का सब कुछ रस चूस लेते हैं और हमारा प्लांट डेड हो जाता है। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। जब भी आप अपने प्लांट में इस तरह की वाइट फ्लाइज़ देखें या आप देखें कि आपकी जो लीव्स हैं वो कर्ल हो रही हैं, मुड़ रही हैं, तो इसके मतलब आपका जो प्लांट है वो बीमार हो रहा है और अच्छी फ्लावरिंग नहीं करेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना है, ये देखिए स्प्रे वाला कंटेनर है मेरा तीन लीटर का। तो इस तीन लीटर वाले स्प्रे के कंटेनर में हमें चार एम एल डालना है कुकिंग ऑयल, कोई भी कुकिंग ऑयल जो हम यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं इसमें, और चार एम एल हमें डालना है बेबी शैम्पू। अब बेबी शैम्पू अगर आपके घर में नहीं भी अवेलेबल है तो कोई भी नॉर्मल शैम्पू या जो लिक्विड सोप आप यूज़ करते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। इसमें डाल के हम तीन लीटर पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस तरह लीव्स में ऊपर नीचे सब तरफ अच्छे से हम स्प्रे कर देंगे। उससे क्या होगा कि इसमें ऑयल और शैम्पू होने के कारण जो भी वाइट फ्लाइज लगी होंगी या जो इंसेक्ट्स लगे होंगे, पेस्ट लगे होंगे, वो सब निकल जाएंगे और आपका प्लांट फिर से फ्रेश हो जाएगा। और एक चीज़ और हमें करनी है इनके लिए कि जैसे ये तो आप महीने में एक बार या जब आप फ्लाइज देखें तब कर सकते हैं।
इसमें नीम ऑयल का भी स्प्रे करना, वो भी इतने ही बड़े कंटेनर में आपको करीब तीन से चार एम एल नीम ऑयल डालना होगा और फिर आपको उस पर स्प्रे करना होगा।
और ये दूसरी चीज़ है जो हमें नीम ऑयल का इसको स्प्रे करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं करीब पाँच एम एल नीम ऑयल लूँगी
तो उससे क्या होगा कि हर पंद्रह दिन पे आप जब स्प्रे करेंगे तो इसमें कोई भी इंसेक्ट्स नहीं लग पाएंगे और आपका प्लांट फ्रेश और बढ़िया रहेगा, जैसा कि आप मेरा प्लांट देख रहे हैं।
एक लीटर पानी में। तो उसमें वो भी मैंने इसमें मिक्स करके इसी स्प्रे वाली बॉटल में डाला है। और ये आपको पंद्रह दिन में एक बार करना है।
थर्ड चीज़ जो हमको मिर्चियों के प्लांट।
अगर आप पंद्रह दिन में एक बार इसका रेगुलर इस तरह स्प्रे करते रहेंगे तो इसमें कोई भी फ्लाइज़ या इंसेक्ट्स का अटैक नहीं होगा और आगे आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। तो स्टार्टिंग से आप ये पंद्रह दिन में स्प्रे करते रहें और अगर आपको वाइट फ्लाइज़ दिखे तो आप इस तरह जो मैंने स्प्रे बताया है वो बना के डालें तो आपको और कोई इंसेक्टिसाइड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब थर्ड चीज़ आ जाती है कि इसकी हमें वाटरिंग कैसे करनी है। ये प्लांट जो होते हैं वो थोड़ा सा मॉइस्चर चाहते हैं, तो इनको हल्की सी नमी के प्लांट्स में रहने चाहिए, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं डालना है। बस देख लेना इस तरह जब आपके प्लांट के ऊपर की लेयर थोड़ी सी सूख जाए तभी आप इसमें दोबारा पानी डालें, वरना क्या होगा कि अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आपका प्लांट गल जाएगा, इसकी जड़ें जो हैं वो रॉट हो जाएंगी और आपका प्लांट चला जाएगा। और अगर आप कम पानी डालेंगे तो प्लांट आपका सूख जाएगा। तो ये चीज़ हमेशा इसमें ध्यान रखनी है कि जब ऊपर की लेयर हल्की सी सूख जाए तभी आप इसमें नेक्स्ट पानी डालें। और इससे क्या होगा कि ना तो ओवर वाटरिंग होगी और आपका जो प्लांट है वो मॉइस्ट बना रहेगा। एक्चुअली क्या होता है, जैसे हम ऑर्गेनिक खाद या वर्मी कंपोस्ट वगैरह डालते हैं तो अगर उसका पानी एकदम सूख जाता है तो उसके न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो वो आपको करना है कि इसमें पानी थोड़ा नमी बनाए रखनी है। फोर्थ चीज़ हो गई आपकी कि जब आपके ये आप बीजों से बोएँ तो जब आपके चार से पाँच इंच के प्लांट हो जाएं तब आप इनकी प्रूनिंग कर दें। ये देखिए हमने भी अपने प्लांट्स की प्रूनिंग की है तो देख रहे हैं कितनी सारी डालियाँ निकल आई हैं, वरना इसका केवल एक ही स्टेम ऊपर की ओर जाता। तो प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। जब आप प्रूनिंग करेंगे तभी ब्रांचेस डेवलप होंगी और तभी खूब सारे फ्लावर्स और फ्रूट्स आपको मिलेंगे। आप मेरे प्लांट में देख रहे हैं कि कितने सारे फ्रूट्स लगे हुए हैं। उसका कारण यही है कि मैंने इनकी प्रूनिंग या कह लें पिंचिंग कर दी थी जब ये छोटे से प्लांट थे चार इंच के, तो अब ये खूब सारी ब्रांचेस डेवलप हो गई हैं और आप लोग देख रहे हैं कि कितनी बढ़िया फ्रूटिंग हमारे प्लांट में हो रही है। तो मैंने इन्हीं टिप्स को फॉलो किया। आप लोग भी अगर इस तरह करेंगे तो आपको भी ढेर सारी इसी तरह मिर्चें मिलेंगी। नेक्स्ट चीज़ आ जाती है जो हमें अब इसमें ध्यान रखनी है, वो है सनलाइट। तो आप लोग जैसे कि जानते हैं कि सभी जो भी वेजिटेबल्स या फ्रूट प्लांट्स होते हैं उनको मिनिमम तीन से चार घंटे की धूप ज़रूरी होती है। तो इसी तरह मिर्ची का जो भाई हमारा प्लांट है इसको तीन से चार घंटे की धूप की ज़रूरत है। तो आप इसको ऐसी जगह प्लेस करें जहाँ इसको तीन से चार घंटे की धूप मिले और तभी इसमें अच्छी फ्रूटिंग होगी। जब इसमें धूप अगर नहीं मिलेगी या शेडेड एरिया में आप कहीं इसको प्लांट कर देंगे तो आपका प्लांट मर जाएगा और ख़त्म हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको ज़रूर से बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि इसको ऐसी जगह प्लेस करें जहाँ पर ये इसको तीन से चार घंटे की धूप मिले। अगर आप ये सारे टिप्स फॉलो करेंगे जो कि मैंने बताए हैं तो आपको आ, कोई परेशानी नहीं होगी। प्लस ये ध्यान रखना है कि जब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाए तब आप इसमें पंद्रह दिन में एक बार, बल्कि महीने में एक बार आप इसमें जब फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाए तब आप इसमें वर्मी कंपोस्ट एक गमले में एक मुट्ठी डाल के अच्छे से गुड़ाई करके पानी दे दें तो आप देखेंगे कि आपकी फ्रूटिंग कितनी बढ़िया हो रही है।
और कितने बढ़िया आपको इससे मिर्चें मिलते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो मिर्चों की केयर टिप्स के बारे में। आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करिएगा। इसी तरह की और नई नई वीडियोस के लिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। So keep watching and thank you for watching the video.